सो हे गाइज वेलकम बैक टू माई यूटीब चैनल में इसका डीके एंड आज हम जी शुयर के बारे में बात करने जारे वा एंटी पीसी जी हाँ हम बात करेंगे इसके क्वार्टर वन रिजल्ट को लेकर इसका जोना क्वार्टर वन रिजल्ट आ चुका तो चलिए आपका ज़दा टेम वेस्ट ने करती हुए मैं सिधे आपको इसका जोना क्वार्टर वन रिजल्ट दिखा देता हूं तो आप देखोगे हम बात करेंगे इसे कंसोलिडेटी रिजल्ट के बारे में जो टोटल वैल्यू दे रखी है वो इन रुपीज क्रोड में दे रखी है अगर बात करें टोटल इंकम किया है टोटल रिवैन्यू की मार्च जून क्वार्टर में तो यहां पर आप देखोगे 43,560 क्रोड का रहा है जबकि प्रिविस क्वार्टर में 37,724 क्रोड का रिवैन्यू था तो प्रिविस क्वार्टर से अपके बार हमें जोना रिवैन्यू में हमें जोना expense देखने को मिले थे तो previous quarter से expense में हमें जोना jump देखने को मिला है तो आप देखो कि अपकी बार जो revenue हो इसके expense से ज़्यादा है तो इसके प्रोफिट में गिरावट देखने को मिली है क्योंकि अपकी बार आप देखोगे expense बहुँ ज़्यादा रही है इसी कारणे तो आप देखोगे इसका quarter one result है profitable जरूर आया है लेकिन previous quarter से हमें जोना प्रोफिट हमें देखने को मिल रहा है और bonus dividend वगरा announcement किया नहीं गया I hope आपको वीडियो पसंद आयोगा अगर वीडियो पसंद आयो देखो लाइक कीजिए और ऐसे latest quarter results के बारे हम जानकारी पाने के लिए हमारे चैनल को subscribe कर लिजिए and thank you for watching the video